ओम शंदी 11 में 2020 के बाबा के साकार महावाक्य मीठे बच्चे तुम्हीन आंगों से जो कुछ देखते हो ये सब पुरानी दुन्या की सामक्री है ये समाप्त होनी है इसलिए इस दुख धाम को बुद्धी से भूल जाओ प्रश्न मनुष्यों ने बाब पर कौन सा दोश लगाया है लेकिन वे दोश किसी का भी नहीं है उत्तर इतना बड़ा जो विनाश होता है मनुष्य समझते हैं भगवान ही कराता है दुख भी वही देता सुख भी वही देता ये बहुत बड़ा दोश लगा दिया है बाप कहते, बच्चे मैं सदा सुख दाता हूँ, मैं किसी को दुख नहीं दे सकता अगर मैं विनाश कराओं, तो सारा पाप मेरे पर आ जाए वह तो सब ड्रामा नुसार होता है, मैं नहीं कराता हूँ, आज का गीत है बच्चों को सिखलाने के लिए कई गीत बड़े अच्छे हैं, गीत का अर्थ करने से वानी खुल जाएगी बच्चों की बुद्धी में तो है कि हम सभी दिन की यात्रा पर हैं, रात की यात्रा पूरी होती है भक्ती मार्ग है ही रात की यात्रा, अंधियारे में धक्का खाना होता है आधा कल्प रात की यात्रा कर, उतरते आए हो, अभी आए हो दिन की यात्रा पर, यह यात्रा एक ही बारी करते हो तुम जानते हो याद की यात्रा से हम तमो प्रधान से सतो प्रधान बन, फिर सतो प्रधान सत्युक के मालिक बनते हैं, सतो प्रधान बनने से सत्युक के मालिक, तमो प्रधान बनने से कल्युक के मालिक बनते हो, उनको कहा जाता है स्वर्ग, इनको कहा जाता है नर्ग, अभी तुम बच्चे बाप को याद करते हो, बाप से सुख ही मिलता है, जो और कुछ बोल नहीं सकते हैं, वे सिर्फ यह याद रखें, शांती धाम है, हम आत्माओं का घर, सुख धाम है स्वर्ग की बादशाही, और अभी ये है दुख धाम, अरावन राज्य, अब बाप कहते हैं इस दुख धाम को भूल जाओ, भल यहां रहते हो, प्रंतु बुद्धी में ये रहे, कि इन आँखों से जो कुछ देखते हैं, वे सब रावन राज्य है, इन शरीरों को देखते हैं, ये भी सारी पुरानी दुन्या की सामगरी है, ये सारी सामगरी इस यग्यों में स्वा करते हैं, यहां तो विनाश होना है, उंच ते उंच है बाप, पीछे है ब्रम्हा और विश्नु, शंकर का इतना कोई पाथ है नहीं, विनाश तो होना ही है, बाप तो विनाश उन से कराते हैं, जिस पर कोई पाप न लगे, अगर कहीं भगवान विनाश कराता है, तो उस प पर दोश आ जाए, इसलिए ये सब ड्रामा में नोद है, ये बेहत का ड्रामा है, जिसको कोई जानते नहीं है, रच्टा और रच्णा को कोई नहीं जानते, ना जानने कारण निधन के बन पड़े हैं, कोई धनी है नहीं, कोई घर में बाप नहीं होता है, तो आपस में हैं, तो कहते हैं, तुम्हारा कोई धनी नहीं है क्या, अभी तो करोडों मनुष्य हैं, इनका कोई धनी धोनी नहीं है, नेशन नेशन में लड़ते रहते हैं, एक ही घर में बच्चे बाप के साथ, पुरुष स्त्री के साथ लड़ते रहते हैं, दुख धाम में है ही अशा ऐसे नहीं कहेंगे भगवान बाप कोई दुख रचते हैं, मनुश्य समझते हैं दुख सुख बाप ही देते हैं, प्रन्तु बाप कभी दुख दे न सके, उनको कहा ही जाता है सुख दाता, तो फिर दुख कैसे देंगे, बाप तो कहते हैं हम तुमको बहुत सुखी बनाते है एक तो अपने को आत्मा समझो, आत्मा है अविनाशी, शरीर है विनाशी, हम आत्मों के रहने का स्थान परमधाम है, जिसको शांती धाम भी कहा जाता है, ये अक्षर ठीक है, स्वर्ग को परमधाम नहीं कहेंगे, परम माना परे ते परे, स्वर्ग तो यहां ही होता है, मूल वतन है परेते परे, जहां हम आत्माई रहती हैं, सुख दुख का पाट तुम यहां बजाते हो, यह जो कहते हैं फलाना स्वर्ग पधारा, यह है बिल्कुल रॉंग, स्वर्ग तो यहां है नहीं, अभी तो है कल्योग, इस समय तुम हो संगम यूगी, बाकी सब हैं कल्योगी एक ही घर में बाप कल्योगी, तो बच्चा संगम यूगी, इस्त्री संगम यूगी, पुरुष कल्योगी, कितना फर्क हो जाता है, इस्त्री ज्यान लेती, पुरुष ज्यान नहीं लेते तो, एक दो को साथ नहीं देते, घर में खिट-खिट हो जाती है, इस्त्री फूल बन जाती है, वे कांटे का कांटा रह जाता, एक ही घर में बच्चा जानता है, हम संगम यूगी पुरुशोतम, पवित्र देवता बन रहे हैं, लेकिन बाप कहते, शादी बरबादी कर, नर्कवासी बनो, अब रुहानी बाप कहते हैं, बच्चे पवित्र बनो, अभी की तो उनका एफिजी जलाते हैं न, जैसे रावन को जलाते हैं, तो दुश्मन से कितनी घृणा होनी चाहिए, प्रन्तु ये किसको मालुम नहीं कि रावन कौन है, बहुत ही खर्चा करते हैं, मनुश्य को जलाने के लिए इतना खर्चा नहीं करते, स्वर्ग में तो ऐसी कोई बात होती नहीं, वहाँ तो बिजली में रखा और खत्म, वहाँ ये खयाल नहीं रहता कि उनकी मिट्टी काम में आए, वहाँ की तो रस्म रिवास ऐसी है, चो कोई तकलीफ अत्वा थकावट की बात नहीं रहती, इतना सुक रहता है, तो अब बाप समझाते हैं, मामेकम याद करने का पुरुशार्थ करो, यह याद करने की ही युद्ध है, बाप बच्चों को समझाते रहते हैं, मीठे बच्चे अपने उपर अटेंशन का पहरा देते रहो, माया कहां नाक कान काठना जाए, क्यूंकि दुश्मन है न, तुम बाप को याद करते हो, और माया तूफान में उड़ा देती है, इसलिए बाबा कहते हैं, हर एक को सारे दिन का चाठ लिखना चाहिए, कि कितना बाप को याद किया, कहां मन भागा, डायरी में नोट करो, कितना समय बाप को याद किया, अपनी जांच करने चाहिए, तो माया भी रखेगी, ये तो अच्छा बहादुर है, अपने पर अच्छा अटेंशन रखते हैं, पूरा पहरा रखना है, अभी तुम बच्चों को बाप आकर परिचे देते हैं, कहते हैं, भल घर बार संभालो, सिर्फ बाप को याद करो, ये कोई उन सन्यासियों मौफिक नहीं है, वे भीक पर चलते हैं, फिर भी कर्म तो करना पड़ता है न, तुम उनको भी कह सकते हो, कि तुम हट योगी हो, राज योग सिखलाने वाला एक ही भगवान है, अभी तुम बच्चे संगम पर हो, इस संगम युग को ही याद करना पड़े, हम अभी संगम युग पर सर्वो उत्म देवता बनते हैं, हम उत्म पूरुष अर्थात पूर्जय देवता थे, अब कनिष्ट बन पड़े हैं, कोई काम के नहीं रहे हैं, अब हम क्या बनते हैं, मनुश्य जिस समय बेरिस्ट्री आधी पड़ते हैं, उस समय मर्तवा नहीं मिलता है, इंतिहान पास किया, मर की सर्विस में लगेंगे अभी तुम जानते हो हमको उंचे ते उंच भगवान पढ़ाते हैं तो जरूर उंच ते उंच पद भी देंगे ये एम ऑबजेक्ट है अब आप कहते हैं मामी कम याद करो मैं जो हूँ जैसा हूँ सो समझा दिया है आत्माओं का बाप मैं बिंदी ह मेरे में सारा ज्यान है तुमको भी पहले ये ज्यान थोड़े ही था कि आत्माओं बिंदी है उनमें सारा 84 जन्मों का पाठ अविनाशी नुन्धा हुआ है क्राइस्ट पाठ बजाकर गए हैं फिर जरूर आएंगे तो सही ना क्राइस्ट के अभी सब जाएंगे क्राइस्ट की आत्मा भी अभी तमो प्रधान होगी जो भी उँच ते उँच धर्म स्थापक हैं वे अब तमो प्रधान हैं ये भी कहते हैं मैं बहुत जन्मों के अंत में तमो प्रधान बना अब फिर सतो प्रधान बनते हैं तद तवम तुम जानते हो हम अभी ब्राहमन बने हैं देवता बनने के लिए विराट रूप के चित्र का अर्थ कोई नहीं जानते अभी तुम बच्चे जानते हो आत्मा स्वीट होम में रहती है तो पवित्र है यहां आने से पतित बनी है तब कहते हैं यह पतित पावन आकर हमको पवित्र बनाओ तो हम अपने घर मुक् जीवन मुक्ती धाम किसको कहा जाता है मुक्ती धाम को शांती धाम कहा जाता है जीवन मुक्ती धाम को सुख धाम कहा जाता है यहां है दुख का बंधन जीवन मुक्ती को सुख का संबंध कहेंगे अब दुख का बंधन दूर हो जाएगा हम पुरुशार्थ करते हैं उंच पाने के लिए, तो ये नशा होना चाहिए, हम अभी श्रीमत पर अपना राज्य भाग्य स्थापन कर रहे हैं, जगतंबा नंबर वन में जाती है, हम भी उनको फॉलो करेंगे, जो बच्चे अभी मात पिता के दिल पर चढ़ते हैं, वही भविश में तख्त नशीन बनेंगे दिल पर वे चढ़ते, जो दिन राज सर्विस में बिजी रहते हैं, सबको पैगाम देना है, कि बाप को याद करो, पैसा, कौडी, कुछ भी लेने का नहीं है, वे समझते हैं यह राखी बांधने आती हैं, कुछ देना पड़ेगा, बोलो हमको और कुछ चाहिए नहीं, सिर करो, पवित्र बनो, तो ये देवता बनेंगे, बाकी हम पैसा कुछ भी नहीं ले सकते हैं, हम वे ब्राहमन नहीं हैं, सिर्फ पांच विकारों का दान दो, तो ग्रहन चूटे, अभी कोई कला नहीं रही है, सब पर ग्रहन लगा हुआ है, तुम ब्राहमन होना, जहां भी ज बोलो, दे दान तो छूटे ग्रहन, पवित्र बनो, विकार में कभी नहीं जाना, बाप को याद करेंगे, तो विकर्म विनाश होंगे, और तुम फूल बन जाएंगे, तुम ही फूल थे, फिर कांटे बने हो, चोडासी जन्म लेते लेते, गिरते ही आए हो, अब वापिस जाना है, बाबा ने डिरेक्शन दिया है, इन द्वारा, वे है उंच ते उंच भगवान, उनको शरीर नहीं है, अच्छा, ब्रम्हा, विश्नु, शंकर को शरीर है, तुम कहेंगे हाँ, सुक्ष्म शरीर है, प्रंतुवे मनुष्यों की सृष्टी तो नहीं है, खेल सारा सुक्ष्म वतन में नाटक कैसे चलेगा, वैसे मूल वतन में भी सूर्य चांद ही नहीं, तो नाटक भी काहे का होगा, ये बहुत बड़ा मांधवा है, पुनर जन्म भी यहां होता है, सुक्ष्म वतन में नहीं होता, अभी तुम्हारी बुद्धी में सारा बेहत का खेल है अभी पता पड़ा है, हम जो देवी देवता थे, सो फिर कैसे वाम मार्ग में आते हैं वाम मार्ग विकारी मार्ग को कहा जाता है आधा कल्ब हम पवित्र थे, हमारा ही हार और जीत का खेल है भारत अविनाशी खंड है, ये कभी विनाश होता नहीं है आदि सनातन देवी देवता धर्म था तो और कोई धर्म नहीं था तुम्हारी इन बातों को मानेंगे वे जिन्होंने कल्प पहले माना होगा पांच हजार वर्ष से पुरानी चीज कोई होती नहीं सत्यूग में फिर तुम पहले जाकर अपने महल बनाएंगे ऐसे नहीं कि सोनी द्वारी का कोई समुद्र के नीचे है वे निकल आएगी दिखलाते हैं सागर से देवताएं रतनों की थालियां भर कर देते थे वास्तम में ज्यान सागर बाप है जो तुम बच्चों को ज्यान रतन की थालियां भर कर दे रहे हैं दिखाते हैं शंकर ने पार्वती को कथा सुनाई, ज्यान रत्नों से जोली भरी, शंकर के लिए कहते हैं भांग धतूरा पीता था, फिर उनके आगे जाकर कहते जोली भर दो, हमको धन दो, तु देखो शंकर की भी गलानी कर दी है, सबसे जास्ती गलानी करते हैं हमारी, ये भी खेल है, जो फिर भी होगा, इस नाटक को कोई जानते नहीं, मैं आकर आदी से अंत तक सारा राज समझाता हूँ, ये भी जानते हो, उचे ते उच बाप है, विश्नु सो ब्रम्हा, ब्रम्हा सो विश्नु कैसे बनते हैं, ये कोई समझ न सके, अभी तुम बच्चे कि हम विश्नु कुल का बने, विश्नु पूरी का मालिक बनने के लिए, तुम ब्राह्मन बने हो, तुम्हारी दिल में है, हम ब्राह्मन अपने लिए सूर्यवन्शी चंद्रवन्शी राजधानी स्थापन कर रहे हैं, श्रीमत पर, इसमें लड़ाई आदी की कोई बात नह देवताओं और असूरों की लड़ाई कभी होती नहीं, देवताएं हैं सत्युग में, वहां लड़ाई कैसे होगी, अभी तुम ब्राह्मन योगबल से विश्व के मालिक बनते हो, बाहुबल वाले विनाश को प्राप्त हो जाएंगे, तुम साइलेंस बल से साइंस पर वि तीखी हैं, अभी एरोप्लेन ऐसा निकला है, जो एक घंटे में कहां से कहां चला जाता है, अब आत्मा तो उनसे भी तीखी है, चप्ती में आत्मा कहां की कहां जाकर जन्म लेती है, कोई विलायत में भी जाकर जन्म लेते हैं, आत्मा सबसे तीखा रोकेट है, इसमें मश चीनरी आदी की कोई बात नहीं, शरी छोड़ा और ये भागा, अब तुम बच्चों की बुद्धी में है, हमको घर जाना है, पतित आत्मा तो जाना सके, तुम पावन बन कर ही जाएंगे, बाकी तो सब सजाएं खा कर जाएंगे, सजाएं तो बहुत मिलती हैं, वहां तो गर महल में आराम से रहते हैं, बच्चों ने साक्षात कार किया है, कृष्ण का जन्म कैसे होता है, कोई गंद की बात नहीं, एकदम जैसे रोश्णी हो जाती है, अभी तुम वैकुंट के मालिक बनते हो, तो ऐसा पुरुशार्थ करना चाहिए, शुद्ध पवित्र खान पान होना चाहिए, दाल भात सबसे अच्छा है, रिशिकेश में सन्यासी एक खिड़की से लेकर चले जाते, हां कोई कैसे कोई कैसे होते हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पेता, बाप दादा का याद, प्यार और गुड मॉर्निंग, रुखानी बा प्हानी बाप दादा को याद, प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते, धारणा के लिए मुख्य सार, पहली पॉइंट, अपने उपर अटेंशन का पूरा पूरा पहरा देना है, माया से अपनी संभाल करनी है, याद का सच्चा सच्चा चाट रखना है, दूसरा, मात पिता को फॉलो कर दिल तख्त नशीन बनना है, दिन राद सर्विस पर तत पर रहना है, सब को पैगाम देना है कि बाप को याद करो, पांच विकारों का दान दो, तो ग्रहन छूटे, वर्दान, बाप की याद द्वारा और संतोष की परिस्थितियों में सदा सुख व संतोष की अनुभूती करने वाले महावीर भाव, सपष्टिकरन, सदा बाप की याद में रहने वाले हर परिस्थिती में सदा संतुष्ट रहते हैं, क्यूंकि नौलेज की शक्ती के आधार पर पहाड मौफिक परिस्थिती भी राई अनुभव होती है, राई अर्थात कुछ नहीं, चाहे परिस्थिती असंतोश की हो, दुख की घटना हो, लेकिन दुख की परिस्थिती में सुख की स्थिती रहे, तब कहेंगे महावीर, एक रस्थिती रह सकती है, फिर दुख अशान्ती की लहर भी नहीं आएगी, स्लोगन, अपना दैवी स्वरूप सदा समृती में रहे तो कोई की भी व्यर्थ नजर नहीं जा सकती, ओम शान्ती